Sūrāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
समण संघ, जो हमारे यहाँ कुछ नए साथी जुड़े हैं, समण संघ को अधिकतर लोग ऐसे ही समझते हैं जैसे भारत के अंदर 29 लाख समनों के संगठन। तो समन शब्द में ही अटक जाते हैं, कहते हैं ये समन शब्द कहाँ से आया, <clears throat> क्योंकि सुना नहीं, पढ़ा नहीं, देखा नहीं, जाना नहीं, और अचानक हैशटैग मैं समण हूँ, I am Saman, मी समण आहे, उनके चार चार पांच पांच ग्रंथ, उनके पोस्टर, उनकी वीडियो सारे सोशल मीडिया में और जगह जगह बहुत तेज़ी से जा रही हैं। और इतनी तेज़ी से जा रही हैं कि इससे पहले किसी भी प्रकार का कोई मटेरियल इतना तेज़ी से गया नहीं। तो लोग जो समण संघ की मीटिंग में कभी आए नहीं, कोई ग्रंथ पढ़ा नहीं, किसी से मुलाकात हुई नहीं, कभी चर्चा हुई नहीं, कभी कोई वीडियो सुना नहीं, कोई अखबार पढ़ा नहीं जो हमारा डेटा प्लस चलता है, तो सोचता है कि ये भी कोई नेता वेता बनने के लिए लोग अपने लिए परेशानी कर रहे हैं, कुछ चंदा वंदा इकट्ठा करने के लिए ये सब एक्सरसाइज कर रहे हैं, ये कुछ मंचमाला का कार्यक्रम है, कुछ लोग अपने आप को ख्याति प्राप्त करने के लिए, प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, या कुछ लोग ऐसे हैं जो बाबा साहब का, बुद्ध का, ज्योतिबा फूले का, साहू जी महाराज का कार्यक्रम कर कर रात को आराम से सोने का कार्यक्रम बना रहे हैं कि हमने भी कुछ किया। अधिकतर लोगों की जिन्होंने एक भी मीटिंग अटेंड नहीं की, हमारी एक्चुअल या वर्चुअल, उनके व्यूज़ अगर आप लोगे तो यही हैं, और ऐवें ही देख के चले जाते हैं। मतलब कोई बॉदर नहीं करता, कोई सोचता नहीं कि ये समण संघ कोई चीज़ है, क्या है क्या नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा स्थिति ख़राब हो चुकी है सोसाइटी के अंदर। वो तो शुक्र है समण संघ वाले चंदा मांगने नहीं जाते, क्योंकि चंदा हमारे यहाँ बैन है। अगर चंदा मांगने जाते तो सर्टेनली 10-5 की अब तक ठुकाई पिटाई हो गई होती। लोग परेशान हो गए चंदा दे दे के, मीटिंग में जा जा के।
भाषण सुन सुन के, झंडे उठा उठा के, बैनर लगा लगा के, परिणाम कुछ आ नहीं रहा और मेहनत सारी की सारी पानी में जा रही है। इसलिए जितने भी समन संगी हैं उनका पहला काम है कि वो जिस भी नए आदमी से मिलें या कोई नया व्यक्ति, नया समन उनको मिले, और जब ये तस्दीक हो जाए, ये पूरी तरह से अच्छी तरह से कंफर्म हो जाए कि ये सामने वाला व्यक्ति समन है, तब उससे पहला क्वेश्चन यही करना चाहिए, समन शब्द क्या जानते हो, समन का मतलब क्या है या समण का मतलब क्या है, ये पहचानते हो? तो वो अपने जो उसकी जानकारी है, जो उसने पढ़ा है या कहीं सुना है, उसके बारे में वो कहेगा। ये गारंटी है कि कितना भी बड़ा जानकार हो, कितना भी बड़े की बात कर रहा हूँ, अगर उसने समन संघ का कोई वीडियो नहीं सुना है या नहीं देखा है या कोई समन ग्रंथ नहीं पढ़ा है, वो समन शब्द के बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ाकू होगा तो इतना बता देगा ये जैनी लोग समण शब्द का इस्तेमाल करते हैं, उनके जो संत होते हैं वो उनको समण संत वगैरह बोलते हैं या वो अपने को समण कहते हैं, इतना बता सकता है बस आपको, इससे ज़्यादा नहीं बता सकता कोई भी, गारंटी है इस बात की। पर जब आप उससे कहोगे क्या श्रमण के बारे में जानते हो, तो वो थोड़ा सा और बताएगा, अपनी मेमोरी के फोल्डर खोलेगा, उसके पेज निकालेगा, तो वो बताएगा कि हाँ श्रमण के बारे में तो सुना है, बुद्ध को महाश्रमण बोलते हैं, श्रमण सभ्यता के बारे में जिक्र आता है, दो तरह की सभ्यताओं की बातचीत होती है, एक श्रमण सभ्यता की, एक ब्राह्मण सभ्यता की, ऐसी बात होती है। तो ये जो श्रमण सभ्यता की है, ये महाश्रमण बुद्ध अपने शिष्यों को श्रमण बोला करते थे, तो ये वहाँ से शायद चलता है, ये वही शब्द है। बस इससे ज़्यादा जानकारी आपको श्रमण के बारे में अगर आप कहोगे तो वो दे नहीं पाएगा। बहुत ज़्यादा देगा तो श्रमण कुमार की जानकारी देगा, जिसने अपने माँ बाप को, काल्पनिक है या एक्चुअल है ये तो पता नहीं, पर उसने अपने माँ बाप को उनको कहीं स्तूपों की यात्रा वगैरह कराई होगी। तो पहला टास्क, जो पहला काम है सारे समण संघियों का, वो सामने वाले व्यक्ति को एक साथ ही दस गोल्डन नियम बताने का नहीं है। वो कोई गोल्डन और सिल्वर नियम समझ में नहीं आएंगे उसको, उसको समझ ही समझ में नहीं आया तो क्या उसको समझ में आएगा। और कितना ही बड़ा मीटिंग लगाने वाला हो और कितना ही बड़ा रोज भाषण देने वाला हो, ये गारंटी है कि वो समण शब्द को नहीं जानता। तो जो सबसे मुश्किल टास्क है, जो सबसे मुश्किल काम है, जो सबसे पहला काम है, जो प्राइम वर्क है, वो है समण शब्द के बारे में शांति के साथ, तर्कों के साथ अच्छी तरह से उसको बताना।
क्योंकि हमारे जो समण संघी हैं वो पिछले पाँच छः साल में इतने पक गए हैं कि अब उनको सपने में भी समण दिखाई देता है। हैशटैग मैं समण, वो दिन रात समण समण करते हैं, दिन रात पोस्टर में, दिन रात वीडियो में, दिन रात सुनने, यहाँ पूरे दिन मीटिंग चलती रहती हैं, एक्चुअल भी चलती हैं, वर्चुअल भी चलती हैं, हज़ारों लोग जुड़े हुए हैं। तो उनको लगता है कि पूरे देश के जो 125 करोड़ लोग हैं वो सब जान गए। ऐसा नहीं है, क्योंकि सभी लोग सोशल मीडिया पे समण शब्द नहीं खोजते। सभी लोग किताबें, अभी हमारी किताबें कितनी गई हैं, मुश्किल से बहुत ज़्यादा अगर सारी छपी होंगी तो एक लाख गई होंगी। तो एक लाख में कुछ के घर में रखी हैं, किसी ने खोल के देखी है, किसी ने नहीं नहीं देखी है। हमारी वीडियोज़ कितनी गई हैं आज की डेट में जो TeamTwentTwo का चैनल है जिस पर जाती हैं समणों की, और जो हमारा समण संघ है वो सबकी मिला के जो मेंबरशिप है वो एक लाख के करीब होगी। पचहत्तर हज़ार तो अकेली TeamTwentTwo की ही है और बाकी सबकी दस हज़ार, पाँच हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार चलती हैं। तो सोशल मीडिया पर भी इतना ज़्यादा मारामारी नहीं है, वीडियोज़ बहुत जाती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। पर समण शब्द के बारे में अभी भी करोड़ों लोग, कई दशक, मतलब सत्तर करोड़, अस्सी करोड़, नब्बे करोड़ लोग नहीं जानते। सौ करोड़ भी हो सकते हैं, एक सौ दस करोड़ भी हो सकते हैं, वो नहीं जानते। तो समण शब्द को पहुंचाने का काम ही हिमालय पर्वत की तरह बड़ा है, यही काम बड़ा है। तो क्या कहोगे जब उससे कहोगे श्रमण सुना है तो वो हाँ करेगा, तब उसको ये कहना है कि भाई जो श्रमण शब्द है ये संस्कारित है, इसका संस्कार किया हुआ है, ये चेंज किया हुआ है, इसका संकरण हुआ है, ये हाइब्रिड शब्द है। और इसका जो ओरिजिनल शब्द है, शब्द है, वो समण है। आप चाहो तो pali की किताबों में चेक कर लो, आप चाहो तो हिंदी किताबों में चेक कर लो, आप चाहो तो विदेशी किताबों में चेक कर लो। तो विदेशी किताबों का नाम लोगे तो मेगस्थनीज की इंडिका के अंदर आपको सात प्रकार के समण मिलेंगे, आठ दस प्रकार के हैं। आप अरब कंट्री की किताब लोगे तो उसमें भी आपको समण का मिलेगा। पर समण के बारे में अधिकतर जगह साधु, शांत व्यक्ति जो तप करता है उसका है, क्योंकि समण शब्द जो गया है वो बौद्धों के साथ गया है, वो जैनियों के साथ आगे गया है। इसलिए समण शब्द की जो व्याख्या बाहर के लोगों ने की हुई है वो मोस्टली शांत, तप करने वाला साधु, समानता में रहने वाला, समान, ऐसे व्यक्तियों के बारे में, ऐसे झुंड के बारे में, ऐसे साधुओं के बारे में, ऐसे भिक्खुओं के बारे में जिक्र मिलता है। क्योंकि सारे लोगों को ही वो साधु मानते थे, वो सारे लोगों को ये मानते थे कि ये बुद्ध की, महावीर की ज़मीन से आए हुए हैं तो ये सब लोग एक से ही हैं। ये ठीक ऐसे है जैसे अरब कंट्री से जो भी आएगा उसे कहते हैं ये अरबी है। अब चाहे उसको अरबी आती हो ना आती हो, पर वो अरबी है। उसको ऐसा ही मानते हैं कि ये शरीर पे जो पहनता है वो चोगा पहनता है सफ़ेद रंग का, इसके ऊपर जो कपड़ा होता है उसके ऊपर एक डोरी बंधी होती है, वो उनका लिबास है। तो ऐसी छवि बनती है। तो भारत की जो छवि बनी है वो बुद्ध से बनी हुई है, तो बुद्ध के शिष्यों से बनी हुई है। तो सबसे ज़्यादा जो यहाँ से एक्सपोर्ट हुआ है भारत से, वो Buddhism में एक्सपोर्ट हुआ है। मतलब दुनिया की सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होने वाली जो चीज़ रही है भारत से, वो Buddhism है। और Buddhism का मतलब है वो समण कल्चर है, वो समणीय धम्म है, क्योंकि बुद्ध के नाम से पहले भी हम इसको मानते थे तो समणीय धम्म है। तो हमारी सभ्यता गई हुई है, हमारी कल्चर गई हुई है, हमारी संस्कृति गई हुई है, वो दुनिया में सबसे ज़्यादा यहाँ से बाहर एक्सपोर्ट हुई है। इसलिए समन शब्द बाहर मिलता है, पर यहाँ उसको ख़त्म किया गया या जान के ख़त्म किया गया। क्यों ख़त्म किया? क्योंकि ये जो समन लोग हैं, इनको समन क्यों कहते हैं या ये अपने आप को समन क्यों कहते हैं? ये बहुत छोटा सा और साधारण सा प्रश्न है जिसका जवाब भी बड़ा छोटा सा और साधारण है। जब तक हम भारत में अकेले रहते थे तब तक हमें अपने आप को कुछ भी कहने के लिए आवश्यकता नहीं थी। तब भारत नाम भी नहीं था। छोटे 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 कबीले टाइप के गण राज्य, गण परिषद, गण परिषा या गांव या नगर या निगम, मोस्टली निगम बोला करते थे, क्योंकि नाग लोग रहते थे तो नाग जहाँ रहते थे उसको निगम बोलते थे। नाग शब्द से ही नागरिकता बोलते हैं। नाग पहले आ रहा है, यानी कि जो नाग है वही नागरिक है और उसी की नागरिकता है। तो नाग लोगों के अलावा भारत में किसी के पास नागरिकता नहीं है। ओरिजिनल नाग लोग हैं, उसी से नागरिकता और उसी से नगर, उसी से निगम, उसी से निकाय बना हुआ है। तो क्या हुआ, बाहर से जो लोग आए, क्यों आए बाहर से लोग? जाहिर सी बात है खाना बदोश लोग हैं, यायावर लोग हैं। यायावर और खाना बदोश शब्द हमारे यहाँ pali में नहीं मिलता। ये कमाल की बात है कि यायावर और खाना बदोश जो शब्द है वो हमारे pali में नहीं मिलता। यायावर और खाना बदोश उसको बोलते हैं जिसके पास खाना ना हो, वो खाने के लिए ढूंढता रहे और खाने की खोज में लगातार चलता रहे, ऐसे लोग लोगों को। पर हमारे यहाँ निखमन, निष्क्रमण और अभि अभिनिक्रमण शब्द मिलता है। अभिनिक्रमण, अभिनिक्रमण या निखमन का मतलब है अपने घर का त्याग करना, अपने घर का छोड़ना। किस लिए? ज्ञान के लिए। पर बाहर नहीं जाना है, रहना यहीं है, अपने ही एरिया में रहना है, पर ज्ञान के लिए घर छोड़ना है, तप के लिए और उसके लिए खाने के लिए कभी नहीं, क्योंकि खाना हमारे यहाँ कोई क्वेश्चन ही नहीं है। भारत के अंदर इतना पानी, इतनी बारिश, इतने पहाड़, इतने बर्फ़, इतनी नदियाँ जो बारह घंटे बहती हैं, इतने जंगल, इतने जानवर, इतने अंडे, इतने शहद, इतना दूध, इतना मांस, इतना अन्न, इतना फल, यहाँ बेकार जाता है, आज भी बेकार जाता है। ये बहुत फर्टाइल लैंड है और इसके मौसम बड़े अच्छे हैं। तो जितने यायावर थे, जितने खाना बदोश लोग थे, वो जो भी यहाँ आए, जिस भी बाउंड्री से आए, तब ऐसी कोई बाउंड्री तो होती नहीं थी, तो जिस भी बाउंड्री से आए और जहाँ से भी आए, एक बार आए तो गए नहीं। कौन जाए ऐसे स्वर्ग को छोड़ के? इसको सग बोलते हैं। सग का मतलब है निज का अग। कौन जाए ऐसे सग को छोड़ के? कौन जाए ऐसी बहारों को छोड़ के? कौन जाए ऐसे फल फ्रूट को छोड़ के? कहाँ तो ना जानवर मिले, ना पानी मिले, मौसम भी ठंडा, पत्थर ही पत्थर, ना ज़मीन है, ना फूल है, ना पत्ती है, और कहाँ मौज ही मौज है। तो जो आया वो यहाँ का बासिंदा हो गया, वो यहाँ आके रहने लगा। पर जो भी व्यक्ति आया वो अपनी भाषा, अपनी कल्चर और अपनी जो भी चीज़ें हैं वो साथ उसके आई हुई हैं। तो वो जो भाषा, वो जो कल्चर, वो जो संस्कृति, वो जो संखति, वो जो उसकी रहने की पद्धति है, वो बात करने की वो जो उसका काम है, वो हमारे यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ तक कि उसका रूप रंग और शकल भी, हमारे यहाँ के जो लोग हैं वो उनसे पूरी तरह से वम हैं। वम मतलब विपरीत, वम मतलब उल्टा, वम मतलब जिसके बिल्कुल अगेंस्ट विलोम। तो वम होने के साथ ही जो उसमें ने या णे लगा दिया तो वो नाउन बन जाता है। तो वम लोग को हम वमण बोलते हैं। तो पहली बार जब हमने उनको वमण बोला तब हमने अपने आप को सम बोला। समन यानी कि हम अलग तरह के समान लोग हैं, समता में रहने वाले एक से लोग हैं और ये हमारे विपरीत रहने वाले लोग हैं। तब दो लोग हुए। कहीं देश के अंदर अगर एक ही प्रकार के लोग हैं तो वो क्यों अपने आप को वमण बोलेंगे? क्यों कहेंगे कि हम उल्टे लोग हैं? कभी ऐसा देखा गया हुआ है कि कोई देश का ओरिजिनल बासिंदा हो और वो अपने आप को कहे जी मैं तो वमण हूँ। भाई ये क्या बात हुई? देश पर रहने वाला अगर बहुत पुराना आदमी कोई होगा तो उसको वमण अपने आप को कोई क्यों कहेगा? जैसे हम अपने आप को वमण क्यों कहेंगे? भाई हम तो विपरीत हैं ही नहीं। जब कल्चर हमारी है, जब ये समण पूरी पूरी सभ्यता है, समण सिविलाइजेशन है, तो हम क्यों कहेंगे? पर वमण सिविलाइजेशन नहीं होती, वमण सभ्यता नहीं होती, वमण कल्चर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि बाहर से जो आए लोग हैं वो यहाँ आते हैं तो वो एक सेक्टर बन जाते हैं जिसको बोलते हैं वर्ग। वो वर्ग बन जाते हैं, यानी वर्ग यानी भाग बन जाते हैं, हिस्सा बन जाते हैं, पर वो मूल के साथ नहीं जुड़ते कभी भी। ऐसा हमेशा होता है पूरी दुनिया के सारे देशों में, सारे कंट्रियों में। जैसे हम लोग यहाँ से चले जाएं और यहाँ से जाके हम इंग्लैंड में चले जाएं और इंग्लैंड में रहने लगें और हम ऐसे चले जाएं घूमते हुए खाना बदोश की तरह और वहाँ जाके रहना शुरू कर दें, और हमारे पास स्त्रियाँ नहीं हैं तो हमें वहाँ प्रजनन के लिए स्त्रियाँ चाहिए, वहाँ हमें प्यार से या हमें बलात्कार से या जोर ज़बरदस्ती से या अपहरण करके या हरण करके वहाँ से हम स्त्रियाँ ले लें, वहाँ व्यापार करें, उनसे हमारे बच्चे पैदा हो जाएं, उसके बाद हम वहाँ और ज़्यादा काम धाम करें, फिर यहाँ से हम कुछ लोगों को सैनिक बना के ले ले जाएँ, फिर वहाँ उनके काम में दखल करें, और फिर हम कुछ समय बाद वहाँ का जो राज और ताज है उसको सलाह देने लगें, और सलाह दे देते देते हम एक दिन उसके सलाहकार की जगह राजा ही बन जाएं।
तो भी हम वहाँ की सभ्यता के नागरिक नहीं होंगे। हम वो सभ्यता, वो कल्चर हमारी नहीं होगी। इंग्लिश कल्चर के लोग नहीं कहलाए जाएंगे हम। हम इंडियन कल्चर के या समण कल्चर के समणीय लोग ही कहलाए जाएंगे। हम एक सेक्टर होंगे वहाँ, चाहे हम बेशक संख्या में कितने ज़्यादा हों, चाहे बेशक हम राज राज करें, क्योंकि हम किसी भी हालत में इंग्लिश सिविलाइजेशन के लोग कैसे हो सकते हैं? हम तो जानते नहीं इंग्लिश सिविलाइजेशन। हम उस इंग्लिश सिविलाइजेशन पर कब्जा कर सकते हैं। हम उसके फेस्टिवल को अपने फेस्टिवल बोलें, क्योंकि हमारे फेस्टिवल तो चलेंगे नहीं वहाँ। वहाँ कौन मनाएगा दिवाली, वहाँ कौन मनाएगा होली, वहाँ कौन मनाएगा रक्षाबंधन, वहाँ कौन मनाएगा मंगल उत्सव, वहाँ कौन वहाँ पे ये सब गंगा स्नान करेगा। जब वहाँ गंगा नहीं, वहाँ तो टेम्स नदी स्नान स्नान करना पड़ेगा। तो जितनी चीज़ें हैं हमारी वहाँ नहीं चलेंगी, पर वहाँ की चीज़ों को हम अपना नाम दे सकते हैं। हम वहाँ पाली का नाम दे सकते हैं, भैया ये जो टेम्स है आज के बाद ये टेम्स गंगा हो गई, ये गंगा होगी, टेम्स गंगा नाम रख दिया हमने, तो हमारी उसमें छाप लग गई। या हमने इंग्लैंड को कह दिया भैया ये जो इंग्लैंड होगा अब ये समण इंग्लैंड होगा, हम उसका नाम बदल सकते हैं, पर सिविलाइजेशन नहीं बदल सकते किसी हालत में। रहन सहन बहुत सदियों में आता है, वो नहीं ख़त्म होता। तो हम उसको नाम बदल सकते हैं, उसको हम एंग्लो सिविलाइजेशन बोल सकते हैं, इंडियन इंग्लिश सिविलाइजेशन मिक्स करके बोल सकते हैं, उसका नाम बदल सकते हैं। इंग्लिश को और समण जो जो pali भाषा है उसको मिक्स करके एक तीसरी लैंग्वेज बना सकते हैं जिसको हम संस्कृत बोल सकते हैं। हमने संस्कृत कर दी तो हमने संस्कृत लैंग्वेज उसको बोल दिया कि अब इंग्लिश और पाली मिलके जो लैंग्वेज होगी उसको हम संस्कृत बोलेंगे, तो वो संस्कृताइजेशन हो गया, यानी वो उसका संस्करण हो गया, हमने उसका नाम ही संस्कृत रख दिया। क्या नाम रखें दूसरा, वैसे उर्दू भी संस्कृत ही है, वो भी संस्कृतराइज है। तो वहाँ हम जब रहने लगे तो सब चीज़ पे हमने अपना कब कब्जा कर लिया। कुछ पे हमने अपनी छाप लगा दी, कुछ हमने बदल दी, और कुछ जो नहीं भूल पाए उसको हमने भुला दिया, तहस नहस कर दिया। उनके जो मोनूमेंट्स हैं, उनके जो चर्च वगैरह हैं, उनकी जो सभ्यता है, उनकी जो कल्चर है, जो चीज़ें, उनको हमने तोड़ा फोड़ा, मतलब तीनों तीनों काम किया हमने। हमने भ्रम भी फैला दिया, हमने अपना भी लिया और हमने ख़त्म भी कर दिया, पर सब कुछ मिला के हमें अपना करना है। उनके गाने, उनका कल्चर, उनका म्यूजिक, उनकी आर्ट, सब पे अपनी मोहर लगा दी। अब ये सब हमारे हैं, सबनों के हैं। ऐसा सपना ले सकते हैं आप लोग, पर इस सपने को आप उल्टा कर दो। अब सपना ये देखो कि बाहर से इंग्लिश लोग आए, पोर्चुगीज़ लोग आए, फ्रांसीसी लोग आए, जर्मन लोग आए, उन्होंने यहाँ भारत में रहे, मंगोल लोग आए, अरबी लोग आए, सब भारत में रहे, सबने वहाँ अपने अपना हिसाब से हमारे लोगों पर राज किया, सबने यहाँ सेनाएं लेके आए, हमको मारा काटा, और सब लोग, और पहले से भी लोग रहते आ रहे हैं, पर हमने सबको वमनी कहा है, हमने किसी को भी समन नहीं कहा। इसलिए किसी भी जगह से आया हो तो हमने वमन नाम दिया, वमन्स को उन्होंने संस्कृत करके ब्राह्मण कर दिया, ब्राह्मण कर दिया, वमन कर दिया, और हमारे समण को श्रमण कर दिया। हमने नहीं बदला, उन्होंने कर दिया ताकि हम भूल जाएं।
तो वो जो लोग हैं, भारत की कोई भी कल्चर, कोई भी सभ्यता उनकी नहीं है और हो भी नहीं सकती। इतिहासकार एड़ी से चोटी तक का जोर लगा ले, एक हज़ार झूठी किताबें लिख दे, कुछ भी करे, पर जैसे हम इंग्लिश सभ्यता के आदमी नहीं हो सकते, वैसे ही वो यूरोप के लोग या वो अरब के लोग या वो मध्य एशिया के लोग या वो पूर्वी एशिया के लोग जो भारत में आए रहते हैं और आज भी रहते हैं, वो किसी भी हालत में भारत की सभ्यता के समण लोग नहीं हो सकते कभी भी। वो हाइब्रिड कल्चर तो हो सकते हैं, मिक्स ब्रीड तो हो सकते हैं, संकर वर्ण तो हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ के लोग और वहाँ के लोग जो मिलकर पैदा होते हैं वो हाइब्रिड या संकर वर्ण या मिश्रित जाति या मिश्रित लोग ऐसे कहलाए जाते हैं, पर किसी भी हालत में सभ्यता उनकी नहीं होती। सभ्यता भारत पूरी दुनिया में उस कंट्री की जिस कंट्री होती है उसकी एक ही रहती है, बाकी सेक्टर होते हैं। तो हमें ये बताना चाहिए कि हम समण लोग हैं, सिविलाइजेशन के मालिक हम हैं, कंट्री के मालिक हम हैं, कल जो यहाँ की फेस्टिवल्स हैं उनके मालिक हम हैं, जो यहाँ की जितनी भी नदियाँ हैं उनके मालिक हम हैं, ये हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। तो जब आप समन शब्द के बारे में उनको बताओगे तो वो कहाँ अटकते हैं? वो अटकते हैं जो चीज़ें उनको सिखाई गई हैं, क्योंकि समन शब्द को श्रमण शब्द में बदला और श्रमण शब्द के बाद में फिर अनटचेबल में, अछूत में, फिर इसको शूद्र में, फिर इसको दलित में, फिर इसको अर्जक में, फिर इसको कमेरा में, फिर इसको बहुजन में, फिर नहीं, फिर इसको शेड्यूल cast में, शेड्यूल ट्राइब में, ओबीसी में, वीजीएनटी में, टीएनटी में, फिर इसको बहुजन में बदला और बहुजन से मूल निवासी में बदला। तो जो लोग बहुत दिनों से बहुजन के लिए काम कर रहे हैं, भाई उनको कितना ही समझा लो, वो बहुजन से आगे खिसकने को तैयार नहीं है। उनको ये कहो कि भाई तुम पहले बहुजन नहीं बोला करते थे, बहुजन सब तो अभी आया है, उससे पहले तुम क्या बोलते थे? उससे पहले तुम अपने आप को दलित बोलते थे, अपने आप को डिप्रेस क्लास बोलते थे, अपने आप को अछूत बोला करते थे, तो काहे को तुमने शिफ्ट हुए बहुजन पे? क्यों आए बहुजन पे? उसी पर रहो ना जो पहले थे। जब तुमको आगे बढ़ने से इतनी नफरत आ रही है तो तुम आगे बढ़े क्यों? पर क्या है कि उनका पूरा जीवन चला गया, उन्होंने पूरे जीवन प्रचार किया है, बड़ा सीना ठोक ठोक के कहा है हम बहुजन हैं, हम बहुजन हैं, या जो अर्जक वाले हैं वो कहते हैं हम अर्जक हैं, अर्जक हैं, या जिन्होंने दलित नाम रख रखा है वो कहते हैं हम दलित हैं, दलित हैं, वो दलित में ही खुश हैं। तो जो व्यक्ति जिस शब्द पे चिपक गया और जिस शब्द के साथ उसने अपना जीवन दे दिया या पैसा दे दिया या 100-200 लोगों तक उसने उसकी वकालत की है, उसको लगता है कि उसका एग्जिस्टेंस ख़त्म हो जाएगा। लोग कहेंगे अरे यार तुमको इतना नहीं पता कि हम समर्थ थे, तुमको इतना नहीं पता। पर भाई समय के हिसाब से चेंज होना बुद्धिमानी होती है। जब आपने दलित छोड़ दिया, जब आपने शूद्र छोड़ दिया, जब आपने अर्जक छोड़ दिया, जब आपने कमेरा छोड़ दिया, जब आपने अछूत छोड़ दिया, बहुजन हो गए और बहुजन वाले लोग ने बहुजन छोड़ दिया तो मूल निवासी पर शिफ्ट हो गए।
तो कहते हैं हम तो मूल निवासी हैं, बाकी विदेशी हैं। तो भाई बाकी विदेशी होना हो, पर तुम मूल निवासी हो तो वो लोग कौन हैं जो यहाँ से बाहर गए और बाहर जाके उनके बच्चों का मूल बदल गया, वो लोग कौन हैं? और मूल निवासी जो है वो निवास को बताता है। कोई आदमी गांव में रहता है वहाँ का मूल निवासी है, कोई फिर शहर में आ गया तो वहाँ का मूल निवासी है, कोई फिर स्टेट में आ गया तो वो तो वो मूल निवासी शिफ्टेबल है, यानी शिफ्ट होता रहता है। और अगर देश ही छोड़ दिया तो फिर तो बच्चे पूरी तरह से दूसरे मूल के हो गए। पर दूसरे मूल के होने के बाद भी वो रहेंगे तो समण। जैसे इंग्लिश लोग यहाँ आए और यहाँ आके बस गए, या जो अरबी लोग आए मुग़ल के नाम से आए, या जो भी यहाँ आए आके बस गए, वो बेशक उनका मूल आज भारत है, क्योंकि उनके वीज़ा यहाँ बनते हैं, उनके उनके जो पासपोर्ट है यहाँ के बनते हैं, वो बाहर जाते हैं तो उनको भारत मूल का मानते हैं। जैसे यहाँ जिन लोगों ने अपना धर्म पर परिवर्तित किया, जो ईसाई बन गए, जो मुसलमान बन गए, वो बेशक ईसाई और मुसलमान जो रिलीजियस है या जो मजहब है वो बाहर से आया हुआ है, वो दूसरे देश से आया हुआ है, पर जो लोगों ने यहाँ अडॉप्ट किया है, अगर वो यहाँ का पासपोर्ट लेके बाहर जाते हैं तो उनको वहाँ का थोड़ी मानते हैं। बेशक उनका रिलीजन एक है, बेशक वो मुसलमान है, बेशक वो ईसाई हैं, पर उनका रिलीजन नहीं मानते वो। वो कहते हैं रिलीजन रिलीजन ठीक है, पर भाई तुम जो मूल है तुम्हारा अब इंडिया ही है, अब तुम वहीं के मूल निवासी हो। तो जो कभी अरब से आया, जो जो कभी यूरोप से आया, वो यहाँ रह रहा है, पर अब यहाँ का मूल है, तो वो मूल निवासी हो गया। तो उनको उनको समझाते हैं, उनको बताते हैं भाई इस पर मत अटको। अब वो कहते हैं जी हमने अपना पूरा पूरा जीवन दिया है, हमने अपना पूरा पैसा इसमें लगाया है, हमने दुनिया को इतनी ज़ोर से कहा है कि मूल निवासी है, मूल निवासी है, दुनिया भर की हमने किताब छापी है, अभी कैसे बदलें इसको? बदलना तो पड़ेगा, बदलना तो पड़ेगा। अगर बदलोगे नहीं तो फिर तो जो बाबा साहब ने एनालिटिशन ऑफ cast पे कहा था कि ये जो हिंदू cast है, हिंदू cast है, उन्होंने सब जगह हिंदू cast हिंदू cast इस्तेमाल किया, तो तुम हिंदू cast इस्तेमाल करो ना, फिर काहे को हिंदू cast है तुम ब्राह्मण पे आ गए, और क्यों ब्राह्मण से फिर आगे बढ़ गए, क्यों क्यों आपने बाबा साहब की बात नहीं मानी? आपको अच्छा, आपको समझ में आ गया कि भाई बाबा साहब ने उस समय जो था शब्द वो अच्छा इस्तेमाल किया, क्योंकि उस समय ये शब्द चलता था और अभी नहीं चलता। तो वैसे ही अब जो है, अगर आप वमण का विलोम शब्द देखोगे या समण का विलोम शब्द देखोगे तो आपको वमण का शब्द उल्टा वमण मिलेगा और वमण का समण मिलेगा। ये सभ्यता बाबा साहब ने बताई है कि दो तरह के लोग हैं, एक समण है और एक वमण है, एक श्रमण है, एक ब्राह्मण है। ये सब जगह बताया जाता है। यहाँ तक कि बुद्ध के जो tripitika हैं, जो आगम हैं, जैन, महावीर जैन के जो आगम है, उसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है समणा वमणा। अब कोई विद्वान कहेगा जी समणा वमणा तो एक शब्द है। अरे भाई एक शब्द कैसे है? बुद्ध ने कभी अपने आप को वमण कहा नहीं, किसी ने बुद्ध को वमण कहा नहीं। बुद्ध सर्वोपरि ज्ञानी थे, सबसे बड़े ज्ञानी थे, आज तक उनसे बड़ा कोई ज्ञानी नहीं है। फिर भी वो अपने आप को वमण नहीं कहते, क्योंकि वो वमण हो नहीं सकते। कोई व्यक्ति चाहे कितने ही उच्च ज्ञान प्राप्त कर ले, पर उसका जो मूल पैदाइश है, मूल शब्द है, वो नहीं बदलता।
वो नहीं बदलता।
और वो कभी ज़िंदगी में मरने के बाद भी नहीं बदलता। और कोई सीढ़ी नहीं है कि कोई वमन से समण हो जाए और समण से वमन हो जाए, कोई नियम नहीं है, कोई तरीका नहीं है, कोई हो नहीं सकता। क्योंकि बुद्ध के जो दो शिष्य थे वो वमन थे, सारिपुत्र और मोगल्यान। पर सारिपुत्र मोगल्यान क्या हुआ, पैदा होने के बाद जो अरहत हुए, अरहत होने के बाद भी वो लोग क्या रहा उनका, वो वमन के वमन ही रहे। आज भी उनको वमन बोलते हैं और वमन के अलावा और कुछ बोलते नहीं हैं। तो ये जो शब्द है समण, ये बहुत पावरफुल शब्द है और ये इतना पावरफुल शब्द है कि आप इस शब्द को किसी भी हालत हालत में छोड़ नहीं सकते। तो ये शब्द बताने की कामयाबी हमें वहाँ से लेनी चाहिए। ये शब्द जो हमें बताते हैं समण, ये शब्द क्या है क्या नहीं है, ये बताना चाहिए। अगर आप समण शब्द बताने में कामयाब हो गए तो संघ समझ में आ जाएगा। <clears throat> और अगर समण शब्द बताने में कामयाब नहीं हुए और उसको ठोक के आपने टेन गोल्डन रूल बता दिए कि हम तो समण केवल समण है, हम तो चंदा कभी नहीं लेते, संघाधिदेश सबसे ऊपर है, संघ कभी राजनीति में नहीं जाता है, पद पोस्ट मंचमाला हमारे यहाँ होती नहीं, पंजीकरण हम कभी करते नहीं, संघाधि संघातक की वापसी कभी हमारे यहाँ होगी नहीं, सारे हमारे जो नियम हैं वो बिल्कुल कठोर नियम है, बिल्कुल पत्थर की तरह अटल है, ये कभी बदले नहीं जाते, ये कभी खत्म नहीं किए जाते। तो ये सारी चीजें आप बताओगे तो अच्छी तो लगेंगी, पर वो समझ नहीं पाएगा कि ये क्यों बता रहे हैं, क्या नहीं है। उसको लगेगा कोई संगठन वंगठन है, वो ऐसे ही बता रहे हैं। इसलिए हमने कैंपेन चलाई, एक हजार दिन की कैंपेन हमने चलाई कि भाई सबसे पहले ये बताना एक हजार दिन तक कि मैं समण हूँ। तो मैं समण हूँ जब हम बताते हैं तो कोई कह सकता है जी मैं तो नहीं हूँ समण, वो कोई दूसरा संगठन का हो सकता है, bamcef का हो सकता है, कोई राजनीतिक पार्टी का हो सकता है, कोई धार्मिक मत का हो सकता है, कोई आपसे चिढ़ा हुआ हो सकता है, कोई अज्ञानी हो सकता है, कोई अनजान हो सकता है, और कोई आपसे मजे लेने के लिए भी कह दे कि चलो इनसे थोड़ा मजे लें, इनको चेक करें, तो कहेगा मैं तो नहीं हूँ समण। तो हम सीधे सीधे पूछ लेते हैं तो भाई क्या बमण हो? भाई दो ही तरह के लोग हैं, तीसरे तरह के आप बता दो, अगर तीसरे तरह का कोई हो तो या तो समण है या वमण है, तो फंस जाता है। तो कहता है अरे ये तो बड़ी दिक्कत आई, दो ही चॉइस हैं, तीसरी कोई चॉइस है नहीं, या तो आयदा समण और वमण, अब बताओ क्या है क्या नहीं है। तो कहता है भैया वमण से तो अच्छा समण ही बोल दो। तो वो अपनी जान छुड़ाने के लिए कह देता है समण है, पर वो जान छुड़ाता नहीं है। बेसिकली उसको ये एक्सेप्ट करना पड़ता है कि वो समण है और वो वमण नहीं है। तो मैं समण हूँ जो कैंपेन है, अगर हम इसमें ये बताने में कामयाब हो गए कि भाई हम समण हैं, आप समण हो, हम सब समण हैं, तो बाकी चीजें सारी की सारी बहुत आसानी से हो जाती हैं।
एक कार्यक्रम लगा रहे हैं कुछ लोग, यहाँ वो हर तीन चार महीने में कार्यक्रम लगाते हैं। कल मैंने उनको फ़ोन लगाया कि आपके कार्यक्रम का एक पर्चा आया हुआ है, तो क्या कार्यक्रम है? तो उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे कार्यक्रम। तो मैंने कहा भाई आपके कार्यक्रम में मैं गया, पर वो कार्यक्रम में तो कुछ मिला नहीं, वहाँ कुछ हो ही नहीं रहा, लोग अलग अलग तरह का भाषण दे रहे, अलग अलग बात थी, कोई ऑब्जेक्ट नहीं, कोई उद्देश्य नहीं, तो एक उद्देश्य को लेके भाषण नहीं हो रहा था। सब जो भी आ रहे थे आपके गेस्ट या जो जो भी लीडर आ रहे थे वो अलग अलग बोल के जा रहे थे और सब बिखरा हुआ था। तो वो थोड़े से अनॉयड हो गए, कहने लगे जी इस बार आप आ जाओ और आप चलाना इसको। हालांकि वो मुझे जानते नहीं है, मैंने तो अटेंडम फोन किया, मेरे पास फोन भी दो है तो दूसरे नंबर से किया। तो मैंने कहा भाई हमारे यहाँ तो ये सब मंच माला पदपुष्प चली गई, हम भाषण के लिए नहीं जाते कहीं, पर हम तो आपसे कह रहे हैं कि अगर वहाँ आए तो क्या चीज़ होगी, हमें क्या फायदा होने वाला, क्या मिलने वाला है। तो बातचीत आगे बढ़ी, तो फिर मैंने उनको बताया कि भाई हम समण संघ के लिए काम करते हैं, समण संघ में काम करते हैं। उन्होंने कहा जी मैं जानता हूँ। तो मैंने लिंक दिया था, वो कल जुड़े भी थे, सुन के गए इधर जो बातें हुई हैं। तो मैंने उनसे एक ही सवाल किया कि भाई आपके पर्चे में लिखा हुआ है कि आप S C, S T, O B C और ये माइनॉरिटीज के लिए काम करते हैं, तो क्या काम करते हो? तो उन्होंने कहा जी कि हम सबको इकट्ठा कर रहे हैं। तो मैंने कहा भाई आप जिंदगी में भी उनको इकट्ठा नहीं कर सकते, मैं लिख के दे सकता हूँ इस बात को। कह रहे जी क्यों नहीं कर सकते? मैंने कहा भाई इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आप तो पहले ही कह रहे हो कि वो चार हैं, आप एस सी बोल रहे हो, एस टी बोल रहे हो, ओबीसी बोल रहे हो, माइनॉरिटी बोल रहे हो। तो जब चार को आप चार बोल रहे हो तो चार को एक ही नहीं बोल रहे आप। तो जब चार को चार बोलोगे तो कौन कौन माई का लाल है जो चार को एक कर देगा? आप तो खुद ही जब अनाउंसमेंट कर रहे हो अपने पर्चे में कि ये चार लोग हैं और आप कह रहे हो कि ये एक हो जाएं, जब आप उनको संबोधित ही चार के रूप में कर रहे हो तो उनका संबोधन ही एक नहीं है। आपके पास में कोई रस्सी नहीं, कोई फेविकोल नहीं इनको बांधने को, एक नाम ही नहीं है आपके पास में। एक नाम तो जब उनका होगा तभी तो उनके माइंड में ये बात आएगी कि वो एक हैं। जब उनके नाम ही चार हैं तो चार तो अलग अलग हैं ही। तो पता नहीं उनको कितनी बात समझ में आई कितनी नहीं आई, पर मैंने उनको बोल दिया क्योंकि समझदार होंगे तो समझ लेंगे। भाई वमणों को देखो आप, वमणों में cast नहीं है, है तो समणों में भी नहीं, क्योंकि समणों में जिसको cast बोलते हैं वो काम होता है, पर वमणों का तो कोई काम भी नहीं है। जब वमण यहाँ आए थे तो कोई काम वाम जानते नहीं थे, एक ही हुनर जानते थे, खाना ढूंढना और खाना, खाना छीनना और खाना, जानवर उठाने और काट के खाने, यही उनका काम था, यही वहां से सीखा उन्होंने, यही उनके जी, उन, उसमें था जीन्स में, क्योंकि उनकी परिस्थितियां खाना बदोश की रही हैं। खाना बदोश आदमी पूरी पूरी जिंदगी खाना ढूंढता है, इसलिए उसको खाना बदोश बोलते हैं। तो भाई वो जब यहाँ आए तो उन्होंने यहाँ छीनने की कोशिश की, वो छीन नहीं पाए, क्योंकि यहाँ के जो समण हैं बड़े लड़ाके हैं, वो वैज्ञ से यानी बाघ से लड़ते हैं, बाघ से, टाइगर से, वो शेर से लड़ते हैं, वो चीज उससे हाथी से लड़ते हैं, हाथी को पालतू बनाते हैं, वो जानवरों से लड़ते हैं, सांड से लड़ते हैं, वो इकट्ठा इनको करते हैं, तो उनसे कौन लड़ेगा? इसलिए उन्होंने सरेंडर कर दिया बामणों ने, तो उनकी याचना स्वीकार हो गई। उनको कहा ठीक है तुम मांग के खा सकते हो, तो याचक रहो, मांग और खाओ। तो वो सिर्फ याचना कर सकते हैं और खाते हैं, और समण ने कभी जिंदगी में याचना की नहीं, एक भी उदाहरण ऐसा नहीं है।
तो वो जो लोग हैं उनको देख लो कि उन्होंने अपने टुकड़े नहीं किए कभी। वो बेशक अलग अलग काम करते हैं, उसमें कुछ भूमिहार भी हो गए जो भूमि का चलाते हैं, उसमें कुछ लोग हैं व्यापारी भी हो गए जिन्होंने अपने धर्म वर्म छोड़ छाड़ के व्यापार में काम कर लिया, कुछ लोग उसमें नौकर भी हो गए जिसको सरकारी नौकर बोलते हैं, कुछ लोग पान भी बेच रहे हैं, कुछ लोग दुकान भी चला रहे हैं, कुछ लोग ठेकेदारी भी कर रहे हैं, पर वो काम के नाम से नहीं पहचाने जाते। उन्होंने अपनी पहचान काम के नाम से नहीं की हुई है, जबकि हमारी पहचान काम के नाम से है। हमारा तेली तेल निकाले तो तेली बोल देते हैं, हमारा अगर माली फूल माला काम करे तो उसे फूल माली बोल देते हैं, फूले बोल देते हैं। हमारा अगर कोई व्यक्ति है जो धनुष बनाता तो उसको धानुक बोल देते हैं। ये काम के नाम हमारे चलते हैं, पर उन्होंने सारे काम वो कर रहे हैं, पर अपने आप को वो बमण बोलते हैं, ब्राह्मण बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? पागल है क्या वो? उनको अकल नहीं है क्या? घास खाते हैं क्या वो? वो समझदार लोग हैं, उन्हें पता है कि अगर नाम के टुकड़े कर दिए तो सचमुच के टुकड़े हो जाएंगे। इसलिए वो बमण करके अपने आप को कॉल करते हैं। और वो सबसे पहले अगर आप उनसे पूछोगे are you Indian, are you European, तो कहते हैं नो I am बमण, I am ब्राह्मण। सबसे पहले वो अपनी आइडेंटिटी ब्राह्मण बताते हैं। तो भाई आपने क्या जहर खा रखा है? आप क्या रोटी नहीं खाते? आपको क्या समझ नहीं है? आपको क्या अकल नहीं है? आप काहे को अपने टुकड़े बताते हो दुनिया को? आप क्यों कहते हो कि मैं एससी हूँ, एसटी हूँ, ओबीसी हूँ, वीजीएनटी हूँ, टीएनटी हूँ, माइनॉरिटी हूँ? क्यों बोलते हो? क्यों गाते हो? ये आपके फायदे के लिए नाम है, अपना फायदा उठाओ, अपने घर में रहो, पर आइडेंटिटी तो समझ बताओ ना। आइडेंटिटी समझ बताने में कौन से पैसे लग रहे हैं? ये घटिया आइडेंटिटी उठा के ले आते हो और इनको बताते हो और फिर गर्दन नीची कर लेते हो, फिर आंखें नीची कर लेते हो, फिर शर्म के मारे नीचे झुक जाते हो, फिर दूसरा वाला सर पे सवार हो जाता है। अरे जब उसे बताइए आप अपनी बेकार की चीज रहे हो तो फिर उसे गाली खाने का काम तो खुद कर रहे हो, और वो गाली दे तो कौन सा बुरा काम कर रहा है? तो अपनी आइडेंटिटी, अपनी पहचान को देखो, अपनी आइडेंटिटी, अपनी पहचान को समझो, और समझ में आती है तो अपने बच्चों को बताओ, अपने रिश्तेदारों को बताओ, अपने मोहल्ले वालों को बताओ, अपने घर वालों को बताओ, जगह जगह इसका प्रचार करो। पूरे दिन पूरे दिन वो गाड़ी पे लिख के घूमते हैं, मैं ब्राह्मण हूं, ब्राह्मण देव, ब्राह्मण ये, ब्राह्मण वो। अरे वो पागल हैं क्या? आपको समझ में नहीं आती कि आप समण हो तो पूरे दिन आपको क्या लिख के भेजना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। प्रचार करोगे तो एक हो जाओगे, और प्रचार नहीं करोगे तो टुकड़े टुकड़े में रहोगे। ये बात बताई, ये बात हम बता रहे हैं कि ये काम करना पड़ेगा। अब यहाँ अगर समझ में आ गया मैं समण हूं और घर में लेके बैठे रहे तो ये बढ़ेगा नहीं, ये बढ़ेगा जब ही जब प्रचार करोगे। और प्रचार में कोई पैसा नहीं लगता, फोन में आजकल कॉल फ्री है और चिट्ठी पत्री सब फ्री है, व्हाट्सएप सारा फ्री है। जब पैसे नेटवर्क के दे रहे हो तो उसका दिन रात फायदा उठाओ। इतनी सारी वीडियो आती हैं उनको फॉरवर्ड कर दो, इतने सारे मैसेज आते हैं उन्हें फॉरवर्ड करो, रिश्तेदारों को फोन पर सुनाओ, जहां जहां जाना आना हो बताओ भाई हम तो समण हैं, अपनी पहचान समण बताओ। अपनी पहचान समण बताओगे तो जीत जाओगे।
जीत इसलिए जाओगे क्योंकि <clears throat> सामने वाला कुछ भी बोले, जब आप कहते हो ना समण, उसकी बुद्धि खराब हो जाती है, घूम जाता है वो, बीपी उसका ऊपर से ऊपर से ऊपर नीचे नहीं हो जाता, उसकी समझ में नहीं आता बोले क्या। और जब आप ये भी कह देते हो कि समण कौन है, तो आप कहो कि भारत में सबसे ऊंचे लोग, तो फिर तो पूरा पागल हो जाता है। फिर तो कहता है ये हो क्या रहा है, ये तो सुना ही नहीं आता क्या है क्या नहीं है। और हम सच में सबसे ऊंचे लोग हैं। हमारा विश्वगुरु बुद्ध जैसा है, हमारा जीवक जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा डॉक्टर रहा है जो सिखाता था, हमारा सुदत्त व्यापारी पूरी दुनिया का रहा है, हमारा महान सम्राट ashok जो समण है वो इतना बड़ा शासक है कि उससे आज भी थरथर कांपते हैं। उसके पत्थर लग जाते थे तो विदेशी नहीं घुसते थे। कितनी बड़ी बाउंड्री, कितने देश जीते, कितने लोगों को इकट्ठा कर दिया। आज भी भारत को अगर भारत बोलते हैं तो उसकी कृपा से बोलते हैं, वरना ये भारत इकट्ठा नहीं होता। अंग्रेज कहते हैं कि उन्होंने इकट्ठा किया, उन्होंने इकट्ठा नहीं किया, ashok ने इकट्ठा किया। और ashok ने बड़ा महाभारत इकट्ठा किया तो टुकड़े हो गए इसके, तो सात आठ देश तो उसमें निकल गए, फिर भी इतना बड़ा है। तो कितना बड़ा उसने साम्राज्य जीत के बनाया, दुनिया का सबसे बड़ा सम्राट रहा और सबसे बड़ा अच्छा शासक रहा उसने। तो ये हमारे जो गौरवशाली इतिहास है, गौरवशाली इतिहास है, इसको जानोगे, इसको पहचानोगे तो पता चलेगा हम पुराने संगी हैं, पुराने, और हमारा संघ बुद्ध से पहले का संघ है। तो कोई बहस कर सकता है इस पे, ऐसा कैसे बोल रहे हो? तो भैया उसको किताब दिखा दो बाबा साहब की, भगवान बुद्ध और उसका धम्म, साफ लिखा है वो उसमें कि इक्कीस साल की एज में सिद्धार्थ गौतम जो, जो शुद्धोदन का बेटा था, इक्कीस साल की उम्र में जब वो नवयुवक हुआ, जवान हुआ, तो उसको संघ में जाने के लिए उसने अनुमति मांगी और संघ की सारी की सारी जो शर्तें थी वो उसने मांगी। तो क्या वो बुद्ध का संघ था? भाई इक्कीस साल में तो सिद्धार्थ गौतम बुद्ध भी नहीं बने थे, तो वो जो संघ था वो किसका संघ था? क्या वो वमणों का संघ था? तो यहाँ जब रहते ही समण थे, चाहे भले उनका नाम शाक्य हो सकता है, उनका नाम मल्ल हो सकता है, उनका नाम कुछ भी हो सकता है, नाग हो सकता है, असुर हो सकता है, दास हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पर है सारे सारे समण। तो जो समन लोग हैं उनका संघ था, तो उस संघ में वो दाखिल होते हैं और दाखिल होने के बाद में वहां गड़बड़ कर देते हैं। क्या गड़बड़ कर देते हैं? जब आपने ये कसम खाई संघ की कि मैं संघादिशेष को मानूंगा, संघादिशेष सबसे ऊपर ही है, जो संघ कहेगा वो मैं चलूंगा, तो आपने कोलियों से युद्ध करने के लिए मना कर दिया। अब मना कर दिया तो सजा भुगतो, सजा की माफी नहीं है, संघों में संघात करने की माफी नहीं होती। तो तीन सजाओं में से एक सजा उन्होंने चुनी कि उनको संघ छोड़ के जाना पड़ेगा, घर छोड़ के जाना पड़ेगा, जो पूरा पूरा गढ़ है वो छोड़ के जाना पड़ेगा। वो गए, छह साल तक भटके, घूमे गाए, उसके बाद बुद्ध बन गए। तो संघ जो चलता है समणों का वो पहले है, और वही समणों के संघ के नियम बुद्ध ने अपने संघ में भी काफी हद तक लिए हुए हैं, और वही महावीर जैन ने लिए हुए हैं, उनका भी संघ होता था, उनके भिक्षुओं का भी। तो ऐसे गण जो संघ है हमारे पूरब में और पश्चिम में बहुत होते थे, और उन सबके एक ही नियम होते थे, और उस नियम का नाम है डेमोक्रेटिक पॉलिसी, यानी कि लोकतंत्र, लोगों के द्वारा, लोगों के लिए, लोगों का। वही पॉलिसी हम यहाँ समण संघ में चलाते हैं, लोगों का संघ लोगों के लिए और लो, लोगों के द्वारा। यानी इस संघ के अंदर जितने भी डिसीजन होते हैं ओपन हाउस में होते हैं, एक तारीख को हाउस लगता है या हमारा जमीन पर हाउस लगता है जब भी लगता है। कोई भी जो संघी है, जो जिसको ये मान्यता मिली हुई है कि वो यहाँ का वक्ता है, वो मान्यता का कोई बता देंगे अभी आपको कि मान्यता का मतलब है आप सक्रिय काम करना चाहते हो तो आप बताओ कि आप सक्रिय काम करोगे तो आपको मान्यता मिल जाएगी। उस मान्यता प्राप्त व्यक्ति का जिसको स्पोक बोलते हैं, वो कोई भी एजेंडा जो उसको लगता है संघ हित में है, और अगर ना भी लगता हो, उसको लगता है कि ये संघ के अहित में तो लगा दे, कुछ भी एजेंडा लगाने का यहाँ है। जो कार्य सदन समिति है वो उसके एजेंडे को पास करेगी, देखेगी, अवलोकन करेगी, लगने लायक होगा तो लगाएंगे, नहीं लगने लायक होगा तो उसका कारण पूछ लेंगे, जैसे लोकसभा में काम चलता है। और वहां उस व्यक्ति का जो एजेंडा है वो डेट पर लगेगा, उस पर सारा संघ जो उस समय अवेलेबल होगा बहस करेगा, अगर वो पास होना होगा तो हो जाएगा, तो फिर वो संघ का एजेंडा हो जाएगा, वो संघ का प्रस्ताव हो जाएगा, उस पर संघ काम करेगा। और गिर गया तो भैया दोबारा लगा देना, या संशोधन के लिए चला गया तो संशोधित होकर आएगा, फिर दे देखा जाएगा। तो ऐसा सिस्टम पूरे भारत में कहीं नहीं है, पूरे भारत में कहीं भी ये सिस्टम नहीं है उनतीस लाख संगठनों का, सिवाय पार्लियामेंट को छोड़ के। पार्लियामेंट में ये सिस्टम है, या बुद्ध के यहाँ ये सिस्टम था, या बुद्ध से पहले जो समण संघ होते थे उसमें ये सिस्टम था, और इसके अतिरिक्त कहीं नहीं। बाकी सब मैन मेड है, आदमी उसको चलाते हैं, आदमी उसको बनाते हैं, आदमी उसको फायदा उठाते हैं, वही नेता बनते हैं, वही पैसा लेते हैं, वही अकाउंट खुलवाते हैं, वही चंदा लेते हैं, वही पॉलिसी लेते हैं, और अगर कोई उनकी बात ना माने तो उसको निकाल देते हैं। तो क्या मजेदार घटना है।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं।